उदाहरण संख्या 2.4 है और काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल आपके पास है। इसका जो रिजल्ट आएगा वो उदाहरण 2.5 को सॉल्व करने में हमारी हेल्प करेगा, तो इसको ध्यान से समझना है। क्या बोला है, एक कैपिटल आर त्रिज्या की पतली वलय क्यू घन आवेश एक समान रूप से क्या है, वितरित हैं। तो आर त्रिज्या की एक पतली वलय हम लोग बना लेते हैं, ये आपके पास वलय मान ली, ठीक है। इस वलय की त्रिज्या कितनी बोल दी, आर, केंद्र कितना है ओ, और इस पे एक समान रूप से आवेशों का क्या है, वितरण है। ये एक समान रूप से आवेश क्या किए गए, वितरित, और कितने आवेश वितरित हैं टोटल, क्यू। वलय के अक्ष पर केंद्र से एक्स दूरी पर स्थित बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। तो ये आपके पास वलय का क्या हुआ, केंद्र, केंद्र से ये एक्स अक्ष में एक्स दूरी पे एक अज्ञात बिंदु कौन है, P, और इस P बिंदु पे हमें क्या ज्ञात करनी है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो पहले P बिंदु ज्ञात करेंगे और फिर जो रिजल्ट हमें प्राप्त होगा उसके आधार पर यदि x को बहुत बड़ा मान लेंगे r में तो उसकी विवेचना भी करनी है, उसके बारे में डिक्लेरेशन देना है। तो सबसे पहले काम क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी। आपने अब तक तो जो कंसेप्ट पढ़ा वो कंसेप्ट ये था कि यदि बिंदुवत आवेश कितना हो, Q से R दूरी पे अज्ञात बिंदु P है, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना होता है, के क्यू बट्टा आर स्क्वायर. लेकिन इस बार जो आवेश दिया गया है, ये जो आवेश Q आपको दिया गया है, ये बिंदुवत आवेश नहीं है, ये कुल आवेश है। तो ये सूत्र हम सीधा नहीं लगा सकते। इस सूत्र को लगाने के लिए हमने क्या मानी, एक लंबाई, ये एक अल्पांश लंबाई है, कितनी, dl। यदि लंबाई अल्पांश है तो इस अल्पांश लंबाई पे आवेश भी क्या होगा, अल्पांश, कितना होगा, dq। इस अल्पांश लंबाई से r दूरी पे ये बिंदु P आपके पास स्थित है। अब चूंकि dq आवेश कैसा है, पॉजिटिव है, इसके कारण जो इसके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता उत्पन्न होगी, जो कि कितनी उत्पन्न होगी, dE, किधर होगी, बाहर की ओर। तो ये एरो जो मैंने बताया बाहर की ओर है। और इस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना होगा, सर ये होगी K, आवेश कितना है dq, और इस बिंदु से लेकर इस आवेश की जो बिंदु है यहाँ से लेकर P तक की दूरी, ये दूरी कितनी दे रखी है आपके पास r, तो क्या लिख दोगे पास r का स्क्वायर। ये कोण हमने कितना बता दिया, थीटा। इसके हम क्या विभाजित करेंगे, घटक। तो ये घटक विभाजित किए, ये थीटा है तो ये कोण भी कितना होगा, थीटा। अब इसका ये घटक क्या बन जाएगा, डी ई कॉस थीटा, और नीचे वाला घटक क्या बन जाएगा, डी ई साइन थीटा। क्या हमेशा ये दो ही घटक उत्पन्न होंगे क्या?
इसके लिए हमने क्या किया, जैसे पहला डीएल यहाँ माना था, इसके जस्ट विपरीत, इसका जस्ट विपरीत कुछ यही होगा, यहाँ पे भी एक अल्पांश काट लेते हैं। अल्पांश लंबाई कितनी बोल दी, डीएल, जिस पे आवेश कितना है, डी क्यू, और उससे भी कितना दूरी के ऊपर, आर दूरी पे, कौन सा बिंदु था, पी। तो इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र होगा वो किधर होगा, लंबवत है बाहर की ओर, वो कितना होगा, डी ई। इसका मान भी कितना होगा, के डी क्यू बट्टा आर स्क्वायर. ये कौन कितना बता दिया, थीटा, तो ये कौन भी कितना होगा, थीटा। इसे डी के घटक बनाएंगे तो ये घटक बन जाएगा डी ई साइन थीटा, और ये वाला घटक क्या बनेगा, डी ई कॉस थीटा। अर्थात इस बिंदु पी के ऊपर बहुत सारे विद्युत क्षेत्र होंगे और प्रत्येक विद्युत क्षेत्र के सदैव दो घटक होंगे। एक घटक होगा डी ई साइन थीटा और एक घटक क्या होगा, डी ई कॉस थीटा। हर डी ई साइन थीटा का एक विपरीत घटक अवश्य प्राप्त होगा। जैसे यहाँ हमें इस डी ई साइन थीटा का विपरीत घटक क्या हुआ, डी ई साइन थीटा, पहले वाले अल्पांश से प्राप्त हुआ। जबकि डी ई कॉस थीटा के जितने भी घटक बनाओगे वो सारे एक ही दिशा में जाएंगे। तो यहाँ से एक बात क्लियर हुई है पास, कौन सी टर्म क्लियर है कि जो डी साइन थीटा है ये तो आपस में क्या होंगे, परिमाण में समान है, दिशा में विपरीत, इसलिए एक दूसरे को क्या कर देंगे, निरस्त। जबकि जो परिणामी चुंबकीय क्षेत्र है वो किसके कारण प्राप्त होगा, इस डी ई कॉस थीटा के कारण प्राप्त होगा। अब कंसेप्ट क्या है यहाँ पे, बोला कि एक अल्पांश लिया कितना, डीएल। इस एक अल्पांश डीएल के कारण आपके पास जो चुंबकीय क्षेत्र, सॉरी विद्युत क्षेत्र जो बचा वो कितना बचा है, डी कॉस थीटा आपके पास रहा है। तो ऐसा करते हैं, इस डी ई कॉस थीटा का क्या कर देते हैं, समाकलन। क्योंकि ध्यान दो, एक डीएल का विद्युत क्षेत्र कितना है, डी कॉस थीटा। अगर बहुत सारे डीएल हो और उनको जोड़ दिया जाए तो पूरी लंबाई बन जाएगी, नहीं बन जाएगी। कैसे, ये वलय है, इसकी अल्पांश लंबाई डीएल काटी, फिर एक और अल्पांश डीएल काटोगे, एक और अल्पांश डीएल, फिर ऐसे बहुत सारे अल्पांश काटते जाओगे और बहुत सारे डीएल बनेंगे। और इन सभी डीएल को अगर आप जोड़ दोगे तो उन जोड़ के क्या बन जाएगी, एक वलय बन जाएगी। तो अगर एक डीएल का विद्युत क्षेत्र डी कॉस थीटा है तो जोड़ने का काम कौन करता है, समाकलन। तो समाकलन कर दो तो पूरे का आ जाएगा। तो अर्थात जो परिणामी विद्युत क्षेत्र होगा वो क्या होगा, समाकलन of D E cos theta आपके पास प्राप्त होगा। ठीक है, ये हुआ। अब देखिए यहाँ पे ई नेट बराबर समाकलन डी ई का मान, डी ई का मान कितना निकाल रखा आपने, के डी क्यू बट्टा आर स्क्वायर. डी का मान रख दो के डी क्यू बट्टे में आर स्क्वायर गुणा कॉस थीटा। तो कोई भी एक त्रिभुज ले लीजिए, ये त्रिभुज हमने ले लिया, ये वाला जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ आपके पास, ये त्रिभुज है।
इस त्रिभुज में ये कोण क्या है, थीटा। तो कॉस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा होता है आधार बट्टे हुए कर्ण। आधार कितना दे रखा है आपके पास, x, कर्ण कितना है, आर। तो कॉस थीटा का मान रख देंगे x बट्टे में आर। तो बताइए परिणामी विद्युत क्षेत्र का मान कितना आएगा, समाकलन के एक्स डी क्यू बट्टे में क्या हो जाएगा, आर क्यू. अब देखो डी क्यू का हम समाकलन नहीं कर सकते क्योंकि हमने अल्पांश क्या काटा था, लंबाई, ना कि हमने अल्पांश आवेश लिया था। वो तो अल्पांश लंबाई के ऊपर कितना आवेश आएगा, अल्पांश आवेश डी क्यू आएगा। तो पहले इस डी क्यू को बदलना पड़ेगा एल के टर्म में। कैसे बदलेंगे वो समझेंगे आपके पास। देखो आपने बोला कि डी एल आवेश पे या डी एल लंबाई पे कितना आवेश है, डी क्यू, इकाई लंबाई पे कितना होगा, डी क्यू बट्टा डी एल। इकाई लंबाई पे जो आवेश होता है उसको बोलते हैं रेखीय आवेश घनत्व, अर्थात लैम्डा बराबर डी क्यू बट्टा डी एल। और यहाँ से डी क्यू क्या हो सकता है, लैम्डा डी एल। मान रख देंगे तो ई नेट का मान कितना आ जाएगा, समाकलन के एक्स, इसकी जगह रखेंगे lambda D L, D Q की जगह लैम्डा डी एल बट्टे में क्या, आर क्यू. ई नेट बराबर के एक्स लैम्डा बट्टा आर क्यूब कांस्टेंट है, समाकलन किसका करना पड़ेगा, वन डी एल का। ठीक, अब यहाँ देखिए डी एल की कुछ लिमिट रखनी आनी चाहिए। डी एल यहाँ से चलना स्टार्ट कर रहा है इस बिंदु से जिसको मैं डार्क कर रहा हूँ, तो डी एल की प्रारंभिक लंबाई कितनी है, जीरो। फिर आप डी एल को जोड़ते हुए जाएंगे, ये जोड़ रहा है आपके पास, और वापस उसी बिंदु पे पहुंच जाएंगे। तब कितनी दूरी तय कर चुका होगा, एक परिधि के बराबर, तो अंतिम कितनी होगी, टू पाई आर. तो लिमिट पुट करनी है, प्रारंभिक मान कितना होगा जीरो, अंतिम मान कितना आएगा two pi R. E net बराबर कितना हो जाएगा, के एक्स लैम्डा बट्टे में R cube. One D L का इंटीग्रेशन कितना होगा, एल, और ये कितना हो जाएगा जीरो से टू पाई आर. लिमिट कैसे ओपन करते हैं, upper limit minus lower limit, K X lambda two pi R minus zero, zero की रिक्वायरमेंट नहीं है, अपॉन में क्या लिखा जाएगा, आर क्यूब. ये जो पूरी वलय है, इस वलय की लंबाई क्या है, ये जो वलय है इस वलय की परिधि ही इसकी लंबाई है। तो हमने बोला यहाँ लंबाई कितनी है, टू पाई आर, और इस पर कुल कितना आवेश दिया गया है, क्यू। इकाई लंबाई पे कितना दोगे, क्यू बट्टा टू पाई आर. इकाई लंबाई पे जो आवेश आता है उसको बोलते हैं रेखीय आवेश घनत्व, क्यू बट्टे में टू पाई आर, जहाँ क्यू किसके बराबर होगा, लैम्डा गुना टू पाई आर के। अर्थात ये जो आपके पास लैम्डा गुना टू पाई आर है, इसको तो कुल आवेश क्यू लिख सकते हैं हम लोग। तो परिणामी विद्युत क्षेत्र कितना हो जाए, के एक्स क्यू बट्टे में क्या, आर क्यू.
अब इस आर का मान हम लोग पुट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये आपके पास जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, ये एक समकोण त्रिभुज है। इस समकोण त्रिभुज में आर क्या है? विकर्ण। और विकर्ण क्या होता है? अंडर रूट आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, अर्थात x square plus capital R square. तो हम साइड में लिख देंगे कि आर का मान होता है x square plus capital R square का अंडर रूट, और अंडर रूट का मतलब होता है घात एक बटा दो। इस आर का मान अगर यहाँ रखेंगे तो परिणामी विद्युत क्षेत्र का मान कितना आएगा? के एक्स क्यू बट्टा x square plus R square की घात एक बट्टा दो की होल घात कितनी लेनी है? तीन, क्योंकि आर का क्यूब है आपके पास। ई नेट कितना हो जाएगा? के एक्स क्यू बट्टे में x square plus R square के होल घातांक तीन बट्टा दो। ये क्या निकल के आया आपके पास? परिणामी विद्युत क्षेत्र का मान। तो यदि कोई वलय है और उससे एक्स अक्ष के ऊपर बिंदु P हो और इस वलय की त्रिज्या R हो और जिस पे एक समान रूप से आवेशों का वितरण हो, तो इनके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना होता है? के एक्स क्यू बट्टे में x square plus R square की होल घात तीन बट्टा दो। अब देखो आपको एक और क्वेश्चन दिया है कि प्रतिबंध पे विवेचना करनी है यदि x का मान बड़ा हो किससे? कैपिटल आर से। तो अब प्रतिबंध है आपके पास एक प्रतिबंध। प्रतिबंध ये है कि x बहुत बहुत बड़ा है किससे? R से। तो ऐसा करते हैं r का मान कितना मान लेते हैं? शून्य। तो समीकरण में r का मान ज़ीरो रखोगे तो बताइए ई नेट कितना आ जाएगा? के एक्स क्यू बट्टे में एक्स स्क्वायर की होल घात तीन बट्टा दो, क्योंकि आर तो ज़ीरो हो गया। घात पे घात घाते गुणा होती है। दो को तीन बट्टा दो से गुणा किया, घात कितनी बच जाएगी? तीन। तो ई नेट का मान कितना आ जाएगा? के एक्स क्यू बट्टे में क्या? एक्स क्यूब काटा एक्स स्क्वायर। तो अब परिणामी विद्युत क्षेत्रीय तीव्रता का मान कितना होगा? के क्यू बट्टे में एक्स स्क्वायर। देखो नोटिस करने वाली बात यह है कि बिंदुवत आवेश क्यू से एक्स दूरी पर यदि बिंदु पी हो तो बिंदु पी के ऊपर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना लिखा जाएगा? के क्यू बट्टे में क्या? एक्स स्क्वायर। तो ऑब्वियसली बात है, यदि मान लो एक वलय है और वलय से बहुत दूर पे अगर कोई बिंदु P हो और वलय बहुत छोटी दिखाई दे तो उसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान कितना होगा? के क्यू बट्टा एक्स स्क्वायर। Thank you.